Hello friend, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? आज हम आपके साथ share करने वाले हैं बसंत पंचमी पे पूजा सामग्री में हमें क्या-क्या सामान की ज़रूरत होती है। तो फ्रेंड्स, मैंने इस video में वही सारा सामान आपके साथ share किया है जो हमें बसंत पंचमी की पूजा के लिए चाहिए होता है। मैंने ज़रूरी सामग्री ही दिखाई है इसमें और मैं सारा आपको detail में बताऊंगी क्या सामान किस लिए चाहिए होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, video को चालू करते हैं और देखते हैं बसंत पंचमी की पूजा के लिए हमें क्या सामान चाहिए पूजा सामग्री में। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हमारा जो बच्चा होता है ना, वो जिस स्टडी टेबल पे बैठ के पढ़ता है, तो छोटा सा, जैसे छोटे बच्चे हैं, बड़े हैं, जिस चीज़ पे भी बैठ के पढ़ रहे हैं, अगर आप उस पे चौकी लगाएं माता की तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपके पास स्टडी टेबल छोटा सा है तो चौकी ज़मीन पे लगाइए, और अगर नहीं है तो आप जो है चौकी या पट्टा भी ले सकते हैं चौकी लगाने के लिए, नहीं तो आप साधारण सी पूजा मंदिर में भी कर सकते हैं। इसमें ये नहीं है कि आपको विधि विधान से पूजा करनी है, लेकिन अगर आपके बच्चे कमज़ोर हैं पढ़ाई में और नहीं जल्दी से दिमाग में उनके पढ़ाई भरती, तो उनसे ज़रूर पूजा करवाएं विधि पूर्वक। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे मैंने स्टडी टेबल ले लिया है छोटा सा, जिस पे मैं चौकी लगाऊंगी सरस्वती माता की जब पूजा करूँगी बसंत पंचमी पे। तो यहाँ पे मैंने ये ज़्यादा बड़ी नहीं थी, छोटी थी, चौकी से थोड़ी सी बड़ी थी, क्योंकि इस पे छोटे बच्चे बेड वगैरह पे रख के आराम से पढ़ाई कर लेते हैं। और इसको हम चौकी के रूप में मतलब रखेंगे, माता की चौकी इसी पे लगाएंगे हम। तो ये हमने ले लिया है एक। और फ्रेंड्स, इसके बाद जो ज़्यादा ज़रूरी सामान होता है वो है जैसे कि माता की फ़ोटो हो गई या तस्वीर हो गई। तो माता की अगर आपके पास तस्वीर है, सरस्वती माता की तस्वीर है तो वो भी चलेगा। अगर नहीं तो मूर्ति अगर आपके पास है, जैसे पीतल की धातु की मूर्तियाँ जो होती है, अगर वो है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि उनका स्नान आप आराम से करा सकते हैं हल्दी से, मतलब हल्दी वाले जल से। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ पे पीले रंग का वस्त्र ले लिया है चौकी पे बिछाने के लिए। तो हमें यहाँ पे लाल नहीं, पीले रंग के वस्त्र चाहिए, क्योंकि इसमें पीली चीज़ें ही ज़्यादा चढ़ाई जाती हैं। यहाँ पे मैंने दो प्रकार के ले लिए हैं, आपके पास जो भी है आप इस्तेमाल कर सकते हैं पूजा की चौकी पे बिछाने के लिए। तो यहाँ पे मैंने दोनों ले लिए हैं। इसके बाद जो है हमें चाहिए माता की तस्वीर। तो यहाँ पे मेरे पास तस्वीर थी, देखिए मैंने तस्वीर ले ली है। आपके पास मूर्ति है तो आप वो भी ले सकते हैं, अगर कैलेंडर है तो आप वो भी ले सकते हैं, जो भी आपके पास हो आप उससे जो है माता की पूजा कर सकते हैं। बस माता की जो है तस्वीर होनी चाहिए, माता उसमें सरस्वती माता होनी चाहिए बस। और इसके बाद जो है हम रखेंगे गणपति बाबा को। तो गणपति महाराज जी की कोई भी पूजा करें हम हम जो अगर स्पेशल तरीके से कोई पूजा करते हैं, छोटी बड़ी, अगर हम अलग से चौकी लगा के पूजा करते हैं तो उसमें देखिए गणपति जी की स्थापना ज़रूर की जाती है। तो देखिए वैसे तो सभी के घर पे गणपति जी की फ़ोटो तस्वीर वगैरह होती है, मूर्ति वगैरह, लेकिन जिनके घर में नहीं है वो जो सुपारी के भी बना सकते हैं, मूली लपेट के गणपति जी को उसके स्वरूप में रख सकते हैं। तो यहाँ पे हमने गणपति जी को भी रख लिया है, उनको भी ले लिया है पूजा के लिए। तो ये भी लेंगे हम, जो है बहुत ज़रूरी जो है हमें जिनकी पूजा करनी है उन दोनों को हमने ले लिया है, सरस्वती माता को भी और जो है गणपति महाराज जी को भी।
तो यहाँ पे इसके बाद हमें चाहिए फूल। तो देखिए ताज़ा फूल मिले तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन आजकल ताज़ा फूल जो है नहीं मिलते। एक दिन पुराने जो है लेके जो रखते हैं रेड़ी वाले, वो जो है एक दिन पुराने या फिर सुबह के ही होते हैं, या फिर रात को जो सुबह बेचते हैं वो रात को, रात के होते हैं और रात वाले जो है सुबह बेचते हैं। इस तरीके से अगर आपके घर में खुद के घर में पेड़ पौधे हैं फूलों के, तो आप ताज़ा ले तो बहुत अच्छी बात है, पीले रंग के फूल मिल जाए तो अच्छी बात है। यहाँ पे हमने ले लिया है सुहाग का सामान। तो सुहाग के सामान भी माता को चढ़ाया जाता है, क्योंकि इस पूजा को सभी लोग करते हैं घर में, सभी को करनी चाहिए पूजा। तो सुहाग जरूर चढ़ाया जाता है। कोई भी पूजा में अगर हम स्पेशल तरीके से किसी भी देवी की पूजा करते हैं तो हमें सुहाग का सामान चढ़ाना चाहिए। यहाँ पे मैंने पांच चीज़ें ले ली हैं, आप सात भी कर सकते हैं, ग्यारह भी कर सकते हैं, और आपको नहीं करनी है तो नहीं भी करिए, कोई ज़रूरी नहीं है कि रखना ही है सुहाग का सामान आपको। यहाँ पे मैंने दक्षिणा भी रखी है सुहाग के सामान के साथ, क्योंकि कोई भी अगर कमी रह जाती है तो दक्षिणा जो है पूर्ति कर देती है उसकी। तो दक्षिणा में आप कुछ भी रख सकते हैं, ग्यारह रुपये, इक्कीस रुपये, इक्यावन रुपये। यहाँ पे मैंने गुलाल ले लिया है, क्योंकि गुलाल भी इसमें चढ़ाया जाता है, क्योंकि बसंत पंचमी से ठीक सवा महीने बाद होली होती है और होली की शुरुआत जो है बहुत सारी जगहों पे आज से कर दी जाती है। मतलब होली का जो दहन होता है ना, उनकी जो लकड़ियाँ होती हैं आज के दिन से जो है बसंत बसंत पंचमी वाले दिन से जो है चौराहों पे रखना चालू कर देते थे पहले के लोग। लेकिन आजकल इतना समय नहीं होता, वो एक ही दिन में रखते हैं, लेकिन पहले के सवा महीने पहले मतलब बसंत पंचमी वाले दिन से रखना चालू कर देते थे। अब यहाँ पे हमने ले ली है पूजा सामग्री जो पूजा के लिए हमें चाहिए। सबसे पहले ले लिया है मैंने कलश, और हम यहाँ पे नारियल नहीं लेंगे, कलश लेंगे। नारियल की स्थापना नहीं कर रहे हैं हम, खाली कलश की और दीपक इसके ऊपर रखेंगे। यहाँ पे हमने दीपक को जो है नारियल को कंठ तक भर लिया है जल से। इसमें थोड़ा सा गंगा जल भी डाल देना है आपको, थोड़ी सी हल्दी और रोली डाल देनी है। यहाँ पे हमने जैसे कि स्नान कराने के लिए शुद्ध जल ले लिया है, आप चाहें तो इसमें हल्की सी हल्दी भी मिला सकते हैं। और यहाँ पे मैंने दो दीपक ले लिए हैं, एक कलश के लिए लिया है और एक माता की आरती के लिए लिया है। आरती चाहे तो आप कपूर से भी कर सकते हैं, तो मैंने यहाँ पे कपूर भी रखा है। तो दो दीपक ले लिए हैं, एक कलश के लिए और एक आरती के लिए। और यहाँ पे मैंने दूसरे भी गणपति जी रखे हैं जो है पीतल के, तो इनको भी आप स्नान वगैरह करा सकते हैं। अगर आपके पास इस प्रकार के हैं तो आप इस प्रकार के भी रख सकते हैं, छोटे से, बहुत छोटे हैं ये। तो देखिए, तो मैंने जो है बड़े वाले की पूजा की थी। तो यहाँ पे इसके बाद हमने जो है कलश में रखने के लिए और भी सामान लिया है। यहाँ पे मैंने गणपति जी को पहनाने के लिए पीले रंग का जनेऊ ले लिया है। अगर आपके पास कच्चा सूत है, ये नहीं मिल रहा है आपको, तो कच्चे सूत को आप जो है हल्दी से पीला करके आप गणपति जी पे चढ़ा सकते हैं। यहाँ हमने हल्दी ले ली है, हल्दी का तिलक ज़रूर लगाया जाता है इसमें और जल में भी मिक्स की जाती है। रोली ले ली है, थोड़े से चावल ले लिए हैं। जो है देवी देवता जो हम सरस्वती माता को और गणपति जी को रख रहे हैं, उनकी स्थापना के लिए थोड़े से चावल भी चाहिए। चावल साबुत होने चाहिए, टूटन नहीं होना चाहिए। यहाँ पे आप चावलों को, सफ़ेद चावलों को पीला भी कर सकते हैं हल्दी से या फिर कलर से। तो यहाँ पे ये सामान हमने ले लिया है। एक घंटी चाहिए हमें बजाने के लिए।
अगर घंटी है तो अच्छी बात है, आप हारमोनियम जैसे बच्चे वगैरह के खिलौने होते हैं, बजाने वाली चीज़ें भी इसमें रख रख सकते हैं। थोड़ा सा बजा दीजिए मतलब पूजा करते समय। यहाँ पे हमने चंदन ले लिया है, पीला चंदन। इसका हम तिलक करेंगे, हल्दी और चंदन का दोनों का तिलक करेंगे, मतलब हल्दी और रोली का दोनों का तिलक करेंगे हम। यहाँ मैंने बतासे ले लिए हैं और मीठे में हमने बतासे ले लिए हैं। आप चाहे तो कोई भी मिठाई ले सकते हैं इसकी जगह पे। और यहाँ पे हमने कपूर ले लिया है सरस्वती माता की आरती करने के लिए। यहाँ पे हमने कलश के लिए दो इलायची ली हैं, दो लौंग ली हैं। इसके अलावा हम एक सिक्का डाल देंगे। आप चाहे तो एक सिपारी भी ऐड कर सकते हैं, वरना आप खाली सिंपल जल में थोड़ी सी हल्दी रोली डालकर और एक सिक्का डालकर भी स्थापना कर सकते हैं, क्योंकि थोड़ी देर की पूजा होती है दस पंद्रह मिनट की, तो आप ज़्यादा कुछ ना डाल के खाली हल्दी रोली और जो है एक सिक्का भी डाल सकते हैं। यहाँ पे हमने मूली ले ली है चढ़ाने के लिए। तो अगर आप माला वगैरह नहीं चढ़ा रहे या माला वगैरह नहीं मिली है आपको चढ़ाने के लिए, तो आप मूली भी चढ़ा सकते हैं माला स्वरूप। तो यहाँ पे ये सारा सामान हमने ले लिया है पूजा के लिए। बाकी हम जो है अब भोग के लिए बताते हैं आपको। तो देखिए, अगर आपको भोग में कुछ नहीं मिल रहा, फ्रूट्स में सेब केले वगैरह कुछ नहीं मिल रहे, तो आप खाली बेर चढ़ाइए, क्योंकि बेर जो है इस टाइम का जो है मौसमी फल होता है, तो इसको आपको ज़रूर चढ़ाना है। अगर आपको कुछ नहीं मिल रहा तो आप पाँच बेर रख लीजिए माता के भोग के लिए। और इसके अलावा एक चीज़ और होती है, वो मैं बाद में बताऊंगी आपको। तो आपको कुछ नहीं मिला, ये मैंने दो चीज़ें आपको ऑप्शन में दे दी हैं, जैसे कि आप सेब अगर हैं तो वो भी रख सकते हैं, केले हैं तो वो भी रख सकते हैं, पांच चीज़ें भी कर सकते हैं आप भोग में, चाहे तो आप दो चीज़ें भी कर सकते हैं, चाहे तो कुछ नहीं तो आपको बेर कर सकते हैं। मतलब बेर तो आपको ज़रूर ही करने हैं भोग में माता रानी के। इस पूजा में भोग जो है बेरों का भी बहुत ज़रूरी होता है लगाना, तो इनको तो आप ज़रूरी रखिए। बाकी इसके अलावा हमें क्या चाहिए होती है, माता के लिए चुंदरी, पीले रंग की चुंदरी चढ़ानी है हमें माता को, सरस्वती माता को। उसके अलावा हमें जो है पीले रंग की चुंदरी लेनी है, लाल चुंदरी नहीं। इस दिन जो है पीले रंग की चुंदरी चढ़ाई जाती है सरस्वती माता को, तो छोटी सी पीली चुंदरी ले ली है हमने। यहाँ पे हमने जैसे कि मैं कोई व्रत कर रही हूँ या फिर मैं रोज़मर्रा में कोई आरती वगैरह की बुक पढ़ती हूँ, तो हमें इस पूजा में वो भी रखनी है। अगर आप कोई व्रत रख रहे हैं, जैसे वैभव लक्ष्मी माता के व्रत रख रहे हैं या कुछ भी रख रहे हैं, तो उनकी बुक आप ज़रूर रखें, क्योंकि वो आप पढ़ते हैं रोज़मर्रा में, तो उनको आपको हर बार या हर हफ्ते में एक बार आप पढ़ते हैं तो उसको आपको ज़रूर रखना है इस पूजा में। बाकी अपने बच्चों की थोड़ी सी बुकें ले लेंगे, जो आपके बच्चे पढ़ते हैं उसमें से एक दो बुक आप ज़रूर लें इस पूजा में, क्योंकि ये सरस्वती का दूसरा स्वरूप होता है जो है किताबें, तो इनको आपको ज़रूर रखना है पूजा के समय, पूजना है इनको भी। यहाँ पे हमने थोड़े से पेन पेंसिल वगैरह ले ली हैं। इसके अलावा कटर रबड़ वगैरह भी ले सकते हैं जो आपके बच्चे इस्तेमाल करते हैं पूजने के लिए। ये सारा सामान वो है जो हमने सरस्वती माता की पूजा के लिए हमें चाहिए होता है। ये सारा सामान बहुत ज़रूरी होता है वैसे तो देखिए, लेकिन आप सिंपल तरीके से भी पूजा इसको कर सकते हैं। इसके अलावा बहुत ज़्यादा जो ज़रूरी चीज़ होती है वो है आ, मीठे चावल, मतलब बसंती चावल जो पीले रंग के होते हैं, पीले बनाए जाते हैं और मेवे डाल के मीठे चावल होते हैं वो के भोग के लिए वो ज़रूरी रखे जाते हैं। वो मैंने इसलिए नहीं बनाया अभी क्योंकि अभी मैं पूजा नहीं कर रही थी, तो बसंत पंचमी वाले दिन आप ज़रूर बनाएं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में ऐसी ही अच्छी सी एक और जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय माता दी।